हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको बताने जा रहे हूं कटिंग अन्स्टिचिंग ऑफ डिजाइनर हाई नेक जिसका मेजर्मेंट इस प्रकार है लेंथ आफ फ्रंट नेक इस शिक्स अंडे हाफ इंच एंड नेक विर्थ इस फाइवंडे हाफ इंच तो मैंने यह जो है नेक ब के बाद इस पर नेक कैसे बनाएंगे वो आपको बताऊंगे कटिंग करने के बाद बैक पीस को अलग करते हैं और वापिस इस पीस में हम फ्रंट नेक की ड्राफ्टिंग करेंगे फ्रंट नेक की हमारी ब्राडनस है फाइव एंड एफ इंच तो उसका हाफ होता है तू 6.5 इंच तो लेंथ में पूरी 6.5 इंच लूँगी और यहां से इधर से भी क्रोस मा करूंगी 20.5 इंच का और बॉक्स बनाऊंगी पैले उसके बाद हम नेक बॉटम से 3 इंच का मार्क लेंगे और ऐसे यहां से थोड़ा सा यहां से राउंड शेप देते वे वी अलफाबेट की तरह इसको यहां से यहां मिलाएंगे और यहां से हम इसको ऐसे राउंड में यहां मिला देंगे और इसको इसकी हम कटिंग करेंगे पैले यह कटिंग करने के बाद अब हम इस जो उपर वाला हमारा क्लॉथ है इसमें हम ऐसे हलकी राउंडिंग देंगे और यहां से यहां लगभग वन इंच के करीब छोड़ करके इस प्रकार से इसकी एक रांडिंग देंगे यह हमारा रफ कपड़ा होगा इससे बाहर-बाहर हाफ इंच हम इस कपड़े में से इसकी कटिंग करेंगे और वापिस पहले neck बना करके इसको उपर joint करना मैं बताऊंगे उपर का जो हमारा ये piece बना था उसको मैंने बीच से cut कर लिया है और उसको इस double fold कपड़े के उपर रख करके half half inch तो ये three sides से extra है और इधर से हम लगबग one से one and a half inch extra लेते हैं क्योंकि यहाँ पर हम neck में joint लगाने पड़ती है तो ये two piece ये हैं अब इस marked line पे हम इसको cut करके neck बनाना सिखाएंगे इस बीच वाले गले को stitch करने के लिए हमने ये one and a half inch चौड़ी strip काटी है वी alphabet में और अब इसका right to right and center to center match करके यहाँ से यहाँ ऐसे stitch करेंगे ये stitching करने के बाद इसमें छोटे छोटे cuts लगाएंगे वो करने के बाद मैं next procedure करते हूँ stitching करने और cuts लगाने के बाद अब हम इसको ऐसे right side में fold करेंगे और इसमें से ऐसे ये बारीक सी pipe in निकालते वे यहाँ इसको stitch करेंगे इस तरह ये stitching करने के बाद अब हम इसको wrong side में लेके जाएंगे और ये जो हमारी strip है इसको हम ऐसे fold करके यहाँ पर temporary stitching करेंगे और बाद में इसको hand stitch करके under कर देंगे अब हम अपने उपर की ये दोनों piece लेंगे जो हमारे दो हिस्सों में हैं यहाँ से अब हम half inch की ऐसे सिलाई लगाएंगे इसी shape में इसको और यहाँ से यहाँ तक ऐसे यहाँ तक यह वाला हिस्सा side का खुला रहेगा सिलाई लगा करके इसमें हम cuts लगाएंगे और इसको right side में हम निकाल के लेके आएंगे ऐसा हम इसमें और इसमें करेंगे right side में लाने के बाद इसके side में हम temporary stitching करेंगे इसको fix करने के लिए और दोनों side करेंगे temporary stitching द्वारा इसको fix करने के बाद अब हम इस अपने front piece पर half inch का ऐसे निशान लगाएंगे shoulder के उपर और इसको इसके उपर रख करके यहां से यहां तक stitch करते वे आगे तक इसकी finishing कर देंगे इस परकार से और इसी परकार हम दूसरी साइड भी stitch करेंगे यहां पर इसको joint करके और stitching करने के बाद तीन तरफ से फिर अब हम यहां से यहां मार करेंगे अपने तीरे का आधा प्लेस आधा इंच तीरा है हमारा 11 इलेवन का हाफ होएगा 5.5 प्लेस हाफ हो जाएगा 6 इंच और इसी परकार हम इधर से इधर भी मार्क करेंगे 6 इंच और इसको ऐसे मिला करके यह 6 इंच मार्क को मिलाते वे अब हम इसको slant manner में यानि की बार की तरफ ऐसे सिलाई लगाएंगे इस परकार से इस तरफ ऐसे और इसको थोड़ा firmly joint करेंगे रॉंग साइड में यह stitch करने के बाद इसको हम ऐसे खोलेंगे और इसको इधर और इसको इधर यह हम hand stitch करेंगे इस परकार से चाहिए इसको ऐसे fold करके कर दो यहां से यहां ऐसे और यहां पर इसको hand stitch करतेंगे उसके बाद हम अपना back panel लेंगे और इसकी जो यह stitching है यह center है इसको इसके साथ ऐसे match करेंगे और इस half inch line के उपर इसको ऐसे रख करके stitch कर देंगे यहां से यहां तक formally stitch होईगा back में यह stitch करने के बाद अब अगर हम इसको ऐसे करके ऐसे fold करते हैं तो यह बन जाता है हमारा high neck तयार यह पहनने के बाद जो है इसकी finishing अच्छी आती है next वीडियो में मैं आपको एक नई cutting या एक नई stitching आसान तरीके से समझाऊंगी धन्यवाद झाल झाल